नमस्कार, मैं विपनकुमार विवान वास्तू पार्चाला में आपका स्वागत करता हूँ आज हमारा टॉपिक है पिता पुत्तर को लेकर क्यों पिता पुत्तर में सबंद खराब हो जाते हैं क्या कारण है खुश खबरी मालवेदा सब तो पहला वास्तू पार्चाला हुन मुगा विच आओ सर्बद्दे पर लेदे नालनाल अपने पवेखनवी सुवारिये एक कोर्स करके कोरस जिमे की वास्तू शास्तर ओरा स्कैनर, जीपिएस अस्ट्रोलजी, मेडिकल अस्ट्रोलजी, टैटू एक्टिवेशन, जैमिनी अस्ट्रोलजी, केपी अस्ट्रोलजी, कोफी कप अस्ट्रोलजी, जियो पैटिक स्ट्रेस कोर्स तेस्तों इलावा भी वास्तु दे अनेका कोर्स इंडस्ट्रियल एस्ट्रॉलजी वर गे आप जी दे मोगा शहर वेचे ही करवाए जान दे हैं एनना कोर्स आनु करके देश भी देश वेच तुसी अपने पवेख दे नाल नाल लोका दा भी पला कर सकते हों एनना दा कोई जादा फीस भी नहीं है ते बहुत ही थोड़े समय वेच तुसी वास्तु विश्यश्यक बन सकते हों जादा जानकरे लिए संपर्क करो दिवान वास्तु पार्शाल फोन करो अठानमे आठ सो तरासी चरवंजा एक सो कहतर अगर बच्चा आपका पॉता नहीं है एक्जाम में कम माँस लाता है आपका कहना नहीं मांता आपके कहने से बार है प्यारों दोस्तों के साथ राद बर पार्टी करता रहता है उसे विदेश जाने में दिक्कत आ रही है वो नशे करने का आदी हो चुका है फिर पिता अपने बच्चों के उपर चिलाता है चिलाता क्यों है क्योंकि उसका कसूर बच्चों का नहीं है उसमें कसूर बच्चों क हमारे घर में हैं हमारे घर में ऐसा कौन सा दोश है जिससे हम आज जाते हैं कि हमारे पिटा-पुत्र क्यूं आपस में दूसरे के दुश्म न बन जाते हैं वह प्रॉपर्टी का हो चाहे वह किसी भी तरह का जगड़ा हो प्रीज आप देखो अपने घर में इस डिरेक्शन को जहां से हमारा सूर्य उगता है अभी आपने क्या करना है अगर आपको 45 देवता की नौलेज नहीं है आपने इस्ट की दिवार के आपके घर की जो इस्ट की वॉल है आपने उसको बेट भाग में डवाइट कर लेना है और फिफ्ट भाग में जो हमारे रवी देवता आते ह अगर वहां पर अगर वहां पर एंटी एलिमेंट पड़ा है अगर स्टोर है अगर आपके रवी के पद के उपर सूर्य के पद के उपर स्टोर है तो यह कारण है पिता-पुत्तर में लडाई होने का तो प्लीज आप सभी से एक रिक्वेस्ट है अगर आप पिता-पुत्तर म तो प्लीज तो प्लीज आप उसे रिमूव कर दें तो आज की वीडियो में बस इतला ही प्लीज आप मेरे चैनल विवान वास्तू पार्शाला को लाइक और सब्सक्राइब करें नमस्कार